नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। पितृपक्ष प्रारंभ हो चुके हैं, 20 सितंबर से प्रारंभ हुए हैं और 6 अक्टूबर तक पितृपक्ष रहेंगे। पितृपक्ष में कई ऐसे कार्य हैं जिनको जरूर करना चाहिए। इनके करने से पितृ प्रसन्न हो जाते हैं, पितृदोष दूर हो जाता है, श्रापित दोष दूर हो जाता है और हमारी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। अक्सर काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जिनके घरों में अशांति बनी रहती है, दिन रात लड़ाई झगड़े होते हैं, कई प्रकार के कार्य ऐसे होते हैं जो उनके रुक जाते हैं, होते होते रुक जाते हैं। उनको उम्मीद होती है लेकिन वह कार्य नहीं बन पाते हैं। वहीं आपको कई ऐसे संकेत भी मिलने लग जाते हैं जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके ऊपर पितृदोष है। जैसे जानवरों का भौंकना, अचानक जानवर भौंकने लग जाते हैं। वही धन का खर्च होना, आप अच्छा खासा कमा रहे हैं लेकिन घर में बरकत नहीं हो पा रही है। वही वंश वृद्धि रुक जाती है, अनेक प्रकार की परेशानियां सामने खड़ी हो जाती हैं। तो उन सब से छुटकारा पाने के लिए पितृपक्ष में आपको ये उपाय जरूर करने चाहिए और इन उपायों को करने से लाभ मिलता है। देखो, पितृपक्ष में स्नान का विशेष महत्व है। प्रतिदिन स्नान करें तो उस जल में आप दो बूंद गंगा जल डाल करके स्नान करें। उसके बाद में आपको प्रतिदिन पितरों के नाम से तर्पण करना चाहिए। ओम सर्व पितृदेवताभ्यो तर्पयामि कह करके पितरों के नाम से प्रतिदिन आपको तर्पण करना है। इससे पितृदोष दूर हो जाता है और हमारी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। वही आपको प्रतिदिन पितरों के लिए पंच ग्रास निकालना चाहिए। पांच जगह पूड़ी निकालते हैं पितरों के नाम से, तो उसमें से एक पूड़ी के छोटे छोटे टुकड़े करके वह कौवे और पक्षियों के लिए प्रतिदिन डालनी है। एक पूड़ी में से तोड़ करके अग्नि के लिए डालना है, बाकी आपको गौ माता के लिए खिलाना है। एक पूड़ी पीपल वृक्ष के नीचे आपको डालनी है और एक पूड़ी बहते हुए जल में। यह आपको जरूर करना है। पितृपक्ष में पितरों के नाम से ग्रास निकालना और पिंडदान करने का विशेष महत्व है। इससे पितरों को शांति मिलती है, उनकी आत्मा को शांति मिलती है और वह धन प्राप्ति का आशीर्वाद देते हैं। जो व्यक्ति पितृपक्ष में देव पूजन करता है, पितृ पूजन करता है, उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं और पितरों का आशीर्वाद भी उनको प्राप्त होता है। जो व्यक्ति प्रतिदिन पितृपक्ष में, ये सोलह दिन जो पितृपक्ष के होते हैं, इनमें पितरों के नाम से तर्पण करता है, पिंडदान करता है, साथ ही दीपदान का विशेष महत्व है। प्रतिदिन पितरों के नाम से दीपक जलाएं। देखो, पहला दीपक पितृ की फोटो के सामने, जब आप पूजा कर रहे हो तो पितरों की फोटो के सामने आपको दीपक जलाना है। दूसरा, पीपल वृक्ष के नीचे प्रतिदिन श्राद्धों में पीपल पर जल चढ़ाएं पितरों के नाम से, और वहीं पर आप थोड़ा सा मीठा चढ़ा करके पितरों के नाम से दीपक भी जला दें। दीपदान का विशेष महत्व माना जाता है। शास्त्रों के हिसाब से भी दीपदान का विशेष महत्व है। जो व्यक्ति पितरों के नाम से दीपदान करता है तो आपको पितरों की फ़ोटो के सामने, भगवान के सामने, गौशाला में और पीपल वृक्ष के नीचे, नदी के किनारे, घर के मेन दरवाजे पर ये दीपदान जरूर करने चाहिए। इनका विशेष महत्व शास्त्रों में माना गया है। तो इस प्रकार से कार्य करने से आपकी किस्मत बदल जाएगी और आपको अवश्य लाभ मिलेगा। अगला जो उपाय है वह है सफ़ेद वस्तु का दान। आप पितृपक्ष में सफ़ेद वस्तु का दान, जैसे चीनी है, चावल है, तो आपको किसी दूसरे से ये चीज़ें नहीं लेनी है। पितृपक्ष में किसी दूसरे से ये चीज़ें आपको नहीं लेनी है। बाज़ार से खरीद करके ही पितृ पूजन करना है और बाज़ार से खरीद करके ही आपको दान करना है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। और पितृपक्ष में किसी दूसरे के घर का अन्न आपको नहीं खाना है, इस बात का भी विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। पितृपक्ष में पूर्णमासी से लेकर अमावस्या तक ये कार्य करने हैं। अगला है किसी का अपमान नहीं करना है, अपने बुजुर्गों का, माता पिता का, गुरु का, गौ माता का आपको भूल से भी अपमान नहीं करना है। इन बातों का विशेष रूप से आप ध्यान रखेंगे तो देखना आपकी किस्मत बदल जाएगी, आपको लाभ मिलेगा और भगवान का और पितरों का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट जानकारी के लिए नेक्स्ट वीडियो में। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबाएं हर वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए।